गुड मॉर्निंग, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है mobile pathshala के यूट्यूब चैनल पे। कैसे हैं आप सभी लोग, कैसी चल रही है आपकी तैयारी? डेट हो गई आज 10 अक्टूबर, ठीक है। तैयारी आपकी अंतिम चरणों में है, अंतिम एक आप कह सकते हैं कि जहाँ पे ये तय हो जाएगा कि आपकी जॉब जो है वो फिक्स होगी कि नहीं होगी। ये बात अलग है कि बहुत सारे बच्चे बाहर कर दिए गए हैं, निकाल दिए गए हैं, ठीक है ना। लेकिन जितने भी हैं वो वो बच्चे हैं जो 150 प्लस मार्क्स लेके आए हैं। अब तुम ये सोच सकते हो कि तुम्हारा कंपटीशन एक्चुअली है किससे। तुम्हारा कंपटीशन उन बच्चों से है जो बच्चे एक्चुअली में बहुत एग्जाम बहुत मतलब तगड़ा अटेम्प्ट करते हैं। तो फिलहाल मेरे कहने की ये बात है कि जब कभी आप ऐसा टाइम आए तो आप ये समझ लो कि आपको और ज़्यादा बढ़िया करने की ज़रूरत है और बढ़िया प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। जितना बढ़िया प्रैक्टिस करोगे उतनी बढ़िया, उतना तेज़ आप क्वेश्चनों को कर पाओगे। चलो, क्रम में सबसे पहला सवाल हम ला रहे हैं आपके सामने। एक केजी चावल के मूल्य में 50% की वृद्धि होती है। चावल का पुराना मूल्य 60 है, नया मूल्य क्या होगा? तो आप ध्यान से मेरी बात समझो कि अगर पुराना मूल्य अगर 60 है तो 50% की वृद्धि का मतलब ये 150 हो जाएगा, 150%। तो अब वाला मूल्य होगा 90 रुपया। ये तो इजी सवाल था, ऐसे बहुत सारे अच्छे अच्छे सवाल है मेरे पास। बढ़ो आगे, जैसे ये सवाल है, ए अकेले एक, ये कुछ नहीं है, यहां लिखा है दीवार, दीवार का निर्माण 60 दिनों में कर सकता है, जबकि बी अकेले इसका निर्माण 80 दिनों में कर सकता है। यदि वे इसे साथ मिलकर बनाते तो इन्हें 7000 रुपए मिलता। एक 60 दिन में करेगा और एक भाई साहब 80 दिन में। ये हो गया टाइम का रेशियो। तो इफिशियंसी कुछ अलग करते हैं ना, बिना कुछ अलग की काम नहीं चलेगा। काट दो, इसी अनुपात में पैसा बटेगा। तो 4 से 7 यूनिट बराबर 7000 के। ये कुछ अलग है भाई साहब, एक बराबर हो 1000 रुपए के। तो क्या पूछा है, बी की वैल्यू। तो बी की वैल्यू हो जाएगी 3000 के।
तीन हजार के भैया, तीन हजार, तीन हजार। नेक्स्ट, 500 लीटर अल्कोहल और पानी के मिश्रण में 20% पानी है, और यदि इसमें पानी मिलाया जाता है, यदि इसमें कितना पानी और मिलाया जाए ताकि मिश्रण 50% हो जाए। ये, ये है एलिगेशन का सवाल, पहली बात समझे कि नहीं, एलिगेशन का सवाल है। 500 लीटर का मिक्सचर है, 20% पानी है, 100% पानी मतलब शुद्ध पानी और मिलाया जाएगा आपके पास 100% शुद्ध, और कह रहा है 50% का पानी हो जाए, तो यहाँ 50, यहाँ 30, ये गया 5 बराबर ठीक है। सवाल ने बोला ये जो है ये पुराना मिक्सचर है, इसको रिप्रेजेंट करेगा पुराना वाला mixture, that is equal to 500। ये वो मिक्सचर है, ये वो रेशियो है जो मिलाया जा रहा है एक्चुअली, तो मिलाया जा रहा है 300 लीटर पानी। अरे 500 बराबर 5 बराबर 500 के, तो 3 बराबर 300 के, मिलाया कितना जाएगा? तो है तो ये आसान, अगर आप समझते हो, इनको जानते हो, कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है तो मतलब समझ लो 10 सेकंड का भी सवाल नहीं था, लेकिन कॉन्सेप्ट नहीं समझ रहे हो तो इसी में उलझे रह जाओगे। यहाँ देखो, एक निश्चित राशि पर 20% प्रतिवर्ष वार्षिक दर से दो वर्ष, दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज, ये देखो ब्याज लिखा हुआ है, ब्याज, ठीक है भाई, यह है 2420 रुपए। समान राशि और समान ब्याज दर पर 3 वर्ष का साधारण ब्याज, मतलब दोनों में डिफरेंस क्या होगा? तो यार आप ये बात समझते हो कि अगर 2 साल की बात है, ठीक है, तो एक्चुअली में जो हमारा मूलधन होगा 25 होगा, ठीक है, और मिश्रण होगा 36। आपसे बोला इनका डिफरेंस क्या होगा सर? ब्याज 11 यूनिट, सर ये होगा ब्याज 11 दूना बाईस, ग्यारह दूना बाईस, दो सौ बीस, एक यूनिट की वैल्यू क्या आ गई, समझ गए? 25 यूनिट की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये मूलधन की बात कर रहा हूँ, तो जीरो, पच्चीस दूना पचास कैरी हो गया मेरे पास 5 के, पच्चीस दूना पचास, पाँच पचपन, समझ गए? अरे बोलो समझे कि नहीं समझे? कह रहा तीन साल में साधारण, तीन साल में आप समझते हो हमेशा अगर रेट यही है तो साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज का जो अंतर होता है वो एक्चुअली होता है इकतीस यूनिट, इकतीस यूनिट, और जो प्रिंसिपल होता है एक्चुअली वो होता है 125 यूनिट, कितना? 125। तो 125 that is equal to, अरे इतना ही है, तो ग्यारह पच्चीस पचपन ग्यारह हो जाएगा, और पच्चीस चौका सौ गुणा चार हो जाएगा, एक यूनिट की वैल्यू हो गई चवालीस के, तो इकतीस यूनिट की वैल्यू कितनी बनेगी सर? गुणा चवालीस के। यहां तो कहानी गड़बड़ है पूरी, अच्छा साधारण ब्याज पूछा है, मैं डिफरेंस निकालने लग गया। साधारण ब्याज पूछा है भैया, ये पचपन सौ है। तीन वर्ष का बीस या साठ, साठ का मतलब तीन बटा पांच, तीन बटा पांच को आप चाहो तो लिख सकते हो छह बटा दस। समझे भाई? आगे बढ़ो। दो पाइप कह रहा है अकेले एक टंकी क्रमशः बीस घंटे चौबीस घंटे में भर सकते हैं और एक निकासी पाइप अकेले बीस गैलन पानी खाली कर सकता है, वो भी प्रति घंटे, एक घंटे में बीस गैलन खाली करेगा। तीनों पाइप <clears throat> एक साथ <coughs> सॉरी कह रहा अगर तीनों पाइप एक साथ काम करते हुए उसी खाली टैंक को चालीस घंटे में भर सकते हैं तो टंकी की क्षमता क्या है? समझ गए? तो भैया याद रखो, एक तो बीस घंटे में भरेगा, एक चौबीस घंटे में भरेगा। अगर ए वाला अगर बीस घंटे में काम कर रहा है और बी वाला अगर चौबीस में काम कर रहा है, और अगर जो खाली करने वाला है एक्चुअली में ये साथ मिल जाए तो चालीस हो जाता है, तो सभी की क्षमता क्या होगी? एक सौ बीस होगी क्या? ठीक है, मतलब सभी का जो इफिशियंसी होगा। अब क्षमताएं निकालो फटाफट, बीस छक्का एक सौ बीस, चौबीस पंजे और चालीस चार तीन बारह। आप समझो छह पाँच ग्यारह ये हो गया, ठीक है, और चार तीन बारह यानी आठ क्षमता से ये खाली कर रहा होगा, तभी तो ये बना कुल मिला के। तो आठ क्षमता से बताओ ये कितने देर में इसको खाली कर देगा, यही बात है। तो चार तीन बारह, आठ से डिवाइड करोगे तो मेरे पास आएगा पंद्रह। पंद्रह घंटे में इसको खाली कर देगा, समझ गए? पंद्रह घंटे में खाली कर रहा है, पंद्रह घंटे में खाली कर रहा है, हर घंटे बीस गैलन पानी निकाल रहा है, तो कुल मिला के तीन हजार गैलन पानी होगा। यही तो बात है, आप समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो मेरी बात? मतलब ये है, अगर मैंने ये निकाल लिया कि ये जो निकासी वाला नल है इसकी क्षमता क्या है और उसी क्षमता के साथ एक सौ बीस धारिता को कितने घंटे में खाली कर रहा है, तो खाली कर रहा है पंद्रह घंटे में। अब आप ध्यान से सोचो कि अगर एक घंटे में वो बीस गैलन पानी निकाल रहा है तो चलना उसको पंद्रह घंटे है, तो पंद्रह घंटे में कितना निकाल देगा? तीन हजार गैलन। ठीक है, समझ रहे हो ना? चलो जी बढ़ो आगे, देखो क्या होगा। पी क्यू आर की वैल्यू आपको दी, आर की वैल्यू दी है, तो कह रहा है कि पी एस का मान क्या होगा।
पी क्यू आर चार सात नौ, पी एस की वैल्यू अलग से दी है, ये तो मुझे कुछ उल्टा लग रहा है। आओ देखते हैं क्या होगा। दो अनुपात पांच बोला है, किसको? आर एस को। अच्छा आर एस अलग है, ओह, रुको, ये चार है, सात है, नौ है, ये एस है। बोला है आर और एस का जो रेशियो दो और पांच के, तो आप समझो दो यहां कर दो, दो यहां कर दो, नौ यहां कर दो, नौ पच्चीस पैंतालीस, नौ दो अठारह, सात दो चौदह, चार दो आठ। क्या पूछा था आपसे? पी और एस का आठ अनुपात पैंतालीस, ये रहा आंसर, आठ अनुपात पैंतालीस, ये आपके सवाल का आंसर है। दो गोले की त्रिज्याओं का अनुपात है आयतनों का अनुपात, सीधे क्यूब कर दो, कुछ नहीं करना, बस एक घंटे मतलब एक सेकंड में आंसर। एक घनाभ की लंबाई और चौड़ाई का जो योग है, तो लंबाई और चौड़ाई का योग सोलह है। ये कह रहा है कि घनाभ की ऊंचाई और लंबाई, सॉरी ऊंचाई, उसकी लंबाई और चौड़ाई के योग का कितना है भाई? उसने बोला है एक बटा चार है। यानी अगर L plus B अगर चार होता तो H जो होता वो एक्चुअली एक होता। तो बड़े आसानी से मैंने कह दिया कि सर जी ये तो है सोलह, तो ये चार होगा, समझ रहे हो, यानी ऊंचाई उसकी चार होगी। क्लियर है? तो कह रहा है उसका पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल बताओ फिर क्या होगा, उसका पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा ये आपको बताना। तो पार्श्व पृष्ठीय जो क्षेत्रफल होता है एक्चुअली होता है टू एच, समझिए, two H L plus B. Two H की वैल्यू चार दूना आठ, सोलह, सोलह बटे एक सौ अट्ठाईस। ये आपका है एल एस ए, यानी कि जिसको हम बोलते हैं लेटरल सरफेस एरिया, यानी कि पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल। ठीक है ना, समझ गए? पढ़ो। एक वस्तु एक अंकित मूल्य उसके क्रय का 160% है, यदि 30% का बट्टा दिया जाता है तो बताओ लाभ कितना होगा। 30% का बट्टा दिया जाता है बालक, आप समझो 30% का बट्टा क्या होगा, सोलह सत्ते एक सौ बारह, बारह परसेंट। कैसे, एक सौ साठ की चीज है, तीस परसेंट का बट्टा का मतलब सत्तर दे दिया, सोलह सात एक सौ बारह। अब सौ की चीज है, एक सौ बारह बेची गई तो बारह परसेंट का प्रॉफिट आ गया, बस यही चीज है। विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य का अनुपात नौ अनुपात आठ है, लाभ प्रतिशत बताइए कितना होगा। तो भैया एक का प्रॉफिट आठ पे, एक का प्रॉफिट आठ पे सौ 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 साढ़े बारह परसेंट होना चाहिए, लेकिन तो गड़बड़ है पूरा। विक्रय और क्रय मूल्य का अनुपात साढ़े बारह होना चाहिए, साढ़े बारह यहाँ लिख लो, एक साढ़े बारह कर लो, ठीक है, साढ़े बारह होना चाहिए। किसी धनराशि पर आठ परसेंट वार, वार्षिक दर से आठ माह का जो साधारण ब्याज इतना है, आठ माह का, तो भैया वार्षिक की बात कर रहा है और आठ माह का साधारण ब्याज दिया आपको, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि आठ गुणा बारह, आठ माह का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा ये होगा चार दूना आठ, सोलह बटा तीन। इस रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से वो ब्याज ले रहा होगा, समझ गए। सौ परसेंट की वैल्यू आपको निकालनी है, तो चौबीस बटा सोलह गुणा सौ, सोलह से काटो सोलह, पंद्रह तिया पैंतालीस और दो जीरो, ये हो गया आपका प्रिंसिपल। समझ गए। हमें सौ परसेंट की वैल्यू चाहिए थी, सौ परसेंट की वैल्यू मैंने बड़ी आसानी से निकाला। सुनील है दो घंटे में पचास मील प्रति घंटे की चाल से गाड़ी चला सकता है, फिर वो तीन मील प्रति घंटे चलाने, औसत चाल ये तो बड़ा आसान है, एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड की बात कर रहा है। कुल दूरी बाबू सौ, छह तीन अठारह, एक सौ अस्सी, कुल समय बराबर पाँच घंटा, तो अट्ठारह अट्ठाईस, अट्ठाईस दूना छप्पन, ये आंसर है तुम्हारा। दो संख्याओं का योग पैंतालीस है, कह रहा है कि उनका एच सी एफ और एल सी एम क्रम से दिया हुआ है, यानी पांच और सत्तर आपका क्या है, एच सी एफ एल सी एम है, ठीक है। अगर एच सी एफ से मैं काटूंगा तो आपके पास क्या आएगा, ये क्या भैया, और दो संख्याओं का योग दिया हुआ है तो अगर पांच से काटूंगा तो आपके पास नौ आना चाहिए। अब इसको ऐसे ब्रेक करो कि दोनों का जोड़ नौ आ जाए, बस इतना ही देखना है, ठीक है दोस्त। या हमें क्यों करना है ये सब, नहीं जाना यहाँ तक। अब ध्यान से मेरी बात समझिए कि अगर व्युत्क्रम का योग बोला है तो हमेशा ही होता है x plus y, x plus y मतलब नौ और नीचे एलसीएम यानी कि सत्तर।
दो संख्याओं के व्युत्क्रमों का योग क्या होगा? ये क्या दे दिया इसने, ये तो गड़बड़ हो रहा है। दो संख्याओं के व्युत्क्रमों का योग, या तो ऑप्शन में गड़बड़ी है, ऑप्शन गलत टाइप है, क्योंकि मेरे ख्याल से तो ये होगा नौ बटा सत्तर ही, ये करेक्ट आंसर। पी और क्यू कह रहा समान बिंदु समान सौ बीस किलोमीटर चाल से शुरू करते हैं, यदि वे दोनों समान दिशा में चलते हैं और चार घंटे बाद पी और क्यू के बीच की दूरी है, समान दिशा में चलते हैं, जब समान दिशा में चलते हैं चार घंटे बाद, अब भैया एक बात बताओ, चाल एक की कमी है, एक की कमी है, आगे बढ़ो, इसका स्क्वायर इसका स्क्वायर और multiply by two this one, two तो है ही नहीं, क्यों जी? आप जरा देखो क्या ये ऐसा आंसर है, फोर्टी एट ट्वेंटी फाइव, क्योंकि ये टू यहाँ पे आ गया है, दोनों को ऐड कर लो, आठ पाँच तेरह के तीन कह रहे हो क्या, एक पॉइंट का सेवन थ्री, ठीक, परफेक्ट स्क्वायर बनाएगा बस, और कुछ नहीं है। एक जैकेट को आपसे कह रहा है कि तीन हजार आठ सौ साठ में बेचने पर अर्जित जो लाभ है, उसी जैकेट को उन्नीस सौ में बेचने पर हानि के बराबर है। तो आप ध्यान से समझो, कोई एक सीपी होगा, कोई होगा, कह रहा जब मैंने इसको बेचा थ्री एट सिक्स जीरो पर और जब मैंने इसको इतने पे बेचा तो जितना लाभ हुआ उतना ही हानि, यानी हानि और लाभ का जो रेशियो है वो एक अनुपात एक के। तो सीपी लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इन दोनों का डिफरेंस लेना पड़ेगा, साठ उन्नीस दोनों अड़तीस, और इसको दो भागों में डिवाइड करना पड़ेगा इसी अनुपात में, दो बार अठारह तो अठे सोलह, नौ सौ अस्सी, इसमें नौ सौ अस्सी जोड़ देना तो उन्नीस सौ में नौ सौ अस्सी जोड़ोगे तो आएगा अस्सी, यानी कि सत्ताईस सौ अस्सी भाई साहब क्या है आपका सीपी है। अब अगर ये सीपी है और आपको चाहिए दस परसेंट का लाभ, तो इसका मतलब ये है कि सत्ताईस सौ अस्सी, तो यूनिट डिजिट आपका आठ आता दिख रहा है, जीरो कहीं नहीं है, तो आंसर वही होगा, लगाने की जरूरत ज्यादा नहीं। एक बोतल में दूध और पानी का आठ लीटर मिक्सचर है जो कह रहा है तीन अनुपात एक के अनुपात में है, अनुपात है, अनुपात में है।
बताइए समझ, अनुपात में दिए गए मिश्रण में तीन लीटर पानी मिलाया जाता है, दूध और पानी का नया अनुपात क्या होगा? तीन लीटर पानी मिलाया जाता है, समझ रहे हैं मेरी बात? तो आप ध्यान से मेरी बात समझो कि एक्चुअली में तीन और एक के अनुपात में अगर कोई मिश्रण है तो ये हो जाएगा चार के बराबर आठ लीटर, एक बराबर दो लीटर के, एक यूनिट बराबर दो के, तो तीन बराबर छह के, दो इसके। अब कह रहा पानी ये है तो पानी मिला दो, आपके पास छह आया, पानी हो गया पाँच, यानी अब अनुपात क्या हो गया, छह अनुपात पाँच क्या हो गया। चलो जी आगे बढ़ो, एक सौ बत्तीस बटा ग्यारह गुणा तेरह बटा बारह, पलट दो ऊपर, चौदह बटा एक छः नौ माइनस एक बटा तेरह। अभी चल रहा आगे, परेशान मत हो, ये तेरह तेरह कट जाएगा, बारह ग्यारह ये कट गया, आपके पास क्या बचा, चौदह माइनस एक बटा तेरह, आंसर आ जाएगा आपके मन के। समझ गए ना? तो इतना ही है आपके पास, बहुत है सवाल, कम नहीं है, अठारह सवाल बहुत होते हैं, कम थोड़ी होते हैं। मतलब ये लेवल है तुम्हारा, ये लेवल है एक्चुअली, ये लेवल के सवाल है इसमें, और अगर लेवल के सवालों को ही किया जा रहा है तो लेवल के सवाल का एग्जिस्टेंस है पेपर में तभी किया जा रहा है। और सवालों को आप करिए और कोशिश करिए मेरे से भी तेज करिए। और अगर आपको डिस्क्रिप्टिव क्लासें चाहिए, बिल्कुल मतलब प्रैक्टिस के साथ डिस्क्रिप्टिव क्लासें, तो आप जुड़ सकते हैं पाँच बजे वाले सेशन में। पाँच बजे आपका शाम में सेशन होता है, SSC CHSL के लिए हम करवाते हैं, वहाँ जुड़ सकते हैं आप, ठीक है। चलो आज इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में। Thank you so much, bye, take care.